दोस्तों, slime की सीजन थ्री का दूर दूर तक कहीं आता पता नहीं है। अब सीजन थ्री होगा भी या नहीं वो भी अब तक कंफर्म नहीं है। मगर हमारे लिए राहत की बात यह है कि नवंबर 2022 में जापान में slime की मूवी रिलीज हो रही है। हालांकि ये बात और है कि ये मूवी जब तक जापान से बाहर आएगी तब तक पूरा साल ही बदल चुका होगा। मगर कहते हैं ना कि ना हो उससे कुछ होना बेहतर है। मगर इस मूवी के कैनन होने के चांसेस उतने ही हैं जितने आपके इस वीडियो को देखकर सब्सक्राइब करने के। लोग वीडियो देखकर चले जाते हो, सब्सक्राइब तक नहीं मारते, तो वेट किस बात का कर रहे हो? अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब मारो यार। हो सकता है कि आपके सब्सक्राइब करने से हमें ये मूवी बहुत जल्दी इंडिया में देखने को मिल जाए। मूविंग ऑन, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि slime की स्टोरी में सीजन टू या सीजन टू पार्ट टू के बाद क्या हुआ। मगर जैसा slime की anime का ट्रेडिशन रहा है, प्रॉबेबली बहुत सारी साइड कन्वर्सेशन या कुछ ऐसी चीजें जिससे स्टोरी पर इम्पैक्ट ना पड़े वो anime से काट दिए जाते हैं। तो ये पॉसिबल है कि सीजन थ्री में सिर्फ इंपॉर्टेंट स्टफ ही दिखाई जाएंगे अगर सीजन थ्री निकलता है तो। और साथ ही यहाँ मैं ओजी स्टोरी को जितना हो सकेगा उतना मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम आज के वीडियो की तरफ। तो चलो आओ यार शुरू करते हैं। कहानी अब तक। दोस्तों हमने पिछले सीजन में देखा कि डीमन लॉर्ड क्लेमन की वजह से पूरे slime वर्ल्ड में भसड़ मच गई थी। क्लेमन ने ऑर्क वॉर कराई, फिर म्यूरिन को टेम्पस भेजकर जासूसी करवाई, मिलिम के जरिए एनिमल किंगडम पर हमला किया, जिसकी वजह से एक और जंग छिड़ गई। और तो और सारे डीमन लॉर्ड्स के सामने इन सब का जिम्मेदार रिमुरु को ठहराया वालपर्गिस में। मगर जैसा हर प्रोटैगनिस्ट को करना चाहिए, रिमुरु ने क्लेमन की सारी मेहनत पर पानी फेर दिया। डीमन लॉर्ड में इवॉल्व होने के बाद ना कि सिर्फ शियोन और बाकी के इनहेबिटेंट्स को बचाया, बल्कि क्लेमन की सारी सेना को धूल चटाई। और वालपर्गिस में जाकर रिमुरु ने क्लेमन को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया, जिसकी वजह से रिमुरु खुद के लिए बैंक्वेट में अपनी डीमन लॉर्ड की कुर्सी को अपना बनाने में कामयाब रहा है। अब आगे दोस्तों हम सब जानते हैं कि क्लेमन को हराने के बाद फ्रे और कैरियन डिसाइड करते हैं कि वो लोग अब डीमन लॉर्ड मिलिम को सर्व करेंगे, और वो भी उसकी इच्छा के विरुद्ध। मगर जो हम नहीं जानते या जो हमें नहीं दिखाया गया वो है विभाजन, और वो भी टेरिटरीज का। अब जो कि डीमन लॉर्ड्स का ऑर्डर चेंज हो चुका है फ्रे, कैरियन और क्लेमन के जाने के बाद, तो ऑक्टाग्राम में डिसाइड होता है कि हर एक की टेरिटरी को उनके डोमेन्स को अलग अलग डीमन लॉर्ड्स में विभाजित कर दिया जाए ताकि वर्ल्ड ऑर्डर बना रहे। और उसकी शुरुआत होती है हमारे slime बॉल से। सबसे पहले रिमुरु अपना डोमेन चुनता है। सिंस रिमुरु पहले ही एंटायर जूरा फॉरेस्ट और फॉरेस्ट के बीच बने नेशन का लीडर है, तो रिमुरु उस पूरे एरिया को अपना डोमेन घोषित करता है। मगर इसमें मिलिम नावा को दूसरों से ज़्यादा टेरिटरीज मिली हैं। मिलिम को फ्रे और कैरियन के टेरिटरीज के साथ साथ क्लेमन की टेरिटरी भी मिली है। मगर हम सब मिलिम के कैरेक्टर को जानते हैं, तो हो सकता है एक्चुअल वर्क और मैनेजमेंट वगैरह सब मिलिम के बजाय फ्रे और कैरियन करेंगे, because this is way too much complicated for her. मगर फिर हमें पता चलता है कि क्लेमन के अंडर जो एरिया था वो ओरिजिनली डीमन लॉर्ड काजिलिम का था, उसके जाने के बाद क्लेमन ने उस पर कब्जा कर लिया। ये वही डीमन लॉर्ड काजिलिम है जिसे मारने का दावा लियोन करता आया है, लेकिन पिछले सीजन में ये पहले ही रिवील हो चुका है कि वो अभी भी जिंदा है। और यहाँ रिमुरु को शक है कि जो कुछ भी क्लेमन कर रहा था हो सकता है कि उन सब के पीछे काजिलिम हो। Since they are both death men, so there might be a possibility that they were connected somehow. दूसरी तरफ क्लेमन को मारने की खबर काजिलिम और बाकी के बच्चे हार्ली क्विन अलायंस को मिलती है। मैं उन्हें सिंपली जेस्टर्स बुलाना पसंद करूंगा, इतना लंबा नाम कौन याद रखेगा यार। क्लेमन की खबर सुनने के बाद वो सब अपने दुख को जाहिर करते हैं। लाप्लास का कहना है कि क्लेमन बेवकूफ़ था, उसने उनकी बात नहीं मानी इसलिए उसका ये असर हुआ। फिर जेस्टर और काजिलिम के बीच इसी बात को लेकर आर्ग्यूमेंट शुरू हो जाती हैं, जिसे हम स्किप करेंगे। और उनके साथ यूकी कागुरा भी मौजूद था। यूकी वो लौंडा है जिसने हिनाटा को रिमुरु के बारे में बताया, जिसकी वजह से हिनाटा जहाँ पहुंची रिमुरु से शिजू का बदला लेने। और उसके बाद क्या हुआ हमने anime में देख ही लिया है। उस आर्ग्यूमेंट्स के दौरान लाप्लास, जिसने डीमन लॉर्ड वैलेंटाइन के वैम्पायर सबॉर्डिनेट को मारा था लास्ट एपिसोड के लास्ट में, वो बताता है कि रिमुरु के लोगों ने क्लेमन का जो बेस था उस पर कब्जा कर लिया और वहां से क्लेमन के ट्रेजर के साथ साथ उसकी पूरी आर्मी को भी गायब कर दी। रिमुरु वहां से सब ले जा चुका था। सिंस ये परिस्थितियां उनके लिए ग्रिम है तो जेस्टर और काजिलिम अपने सारे प्लान्स फिलहाल होल्ड पर रख देते हैं, क्योंकि शायद वो जानते हैं कि ऐसी सिचुएशन में अगर वो लोग कुछ भी कदम उठाएंगे तो वो बैकफायर ही होगा और तो और रिमुरु के साथ साथ बाकी के डीमन लॉर्ड्स का भी अटेंशन उनकी तरफ हो जाएगा। तो इन सब पॉसिबल सिनेरियोज को टालने के लिए वो लोग बस सही वक्त के आने का इंतजार करेंगे और सही वक्त आने पर वो लोग क्लेमन की मौत का बदला लेंगे। वहीं ऑक्टाग्राम में जैसे ही टी पार्टी और बाकी का तामझाम खत्म होता है, वैसे ही घी क्रिम्जन की डिनर पार्टी शुरू हो जाती है। मगर डिनर पार्टी शुरू हो उससे पहले ही डीमन लॉर्ड लियोन क्रॉमवेल और डीमन लॉर्ड वैलेंटाइन वहां से चले जाते हैं। मगर रिमुरु को बाद में याद आता है कि वैलेंटाइन को उसके और चर्च के रिलेशन के बारे में पूछना था, बट अफसोस रिमुरु को पहले याद नहीं आया। डिनर पार्टी खत्म होने के बाद रिमुरु वापस अपनी कंट्री में जाने के लिए निकलता है, इस होप में कि उसे डीमन लॉर्ड वैलेंटाइन से इस बारे में फिर कभी बात करने का मौका जरूर मिलेगा। फिर हमें पता चलता है कि रॉय वैलेंटाइन, वो वैम्पायर जिसे जेस्टर ने लास्ट एपिसोड के लास्ट में मारा था, उसका एक ट्विन ब्रदर भी है और उसका नाम है लुइस वैलेंटाइन। लुइस हिनाटा को मिलता है और उसे बताता है कि बीती रात को क्या हुआ, क्योंकि हिनाटा नहीं जानती थी कि किसी ने रॉय को मार दिया है। और हिनाटा समझ जाती है कि हो ना हो ये वही जेस्टर होगा जिसने पिछली रात को घुसपैठ करने की कोशिश की थी। मगर हिनाटा को ये विश्वास नहीं हो रहा था कि वो जेस्टर इतना ताकतवर होगा कि वो रॉय को भी हरा देगा, भले ही वो चाहे फेक डीमन लॉर्ड हो, लेकिन उसकी पावर्स फेक नहीं थी। हिनाटा के मुताबिक उसमें एक डीमन लॉर्ड के बराबर शक्तियां थी। और लुइस हिनाटा को ये भी बताता है कि उस वक्त वहां जितने भी गार्ड्स पहुंचे थे वो सारे के सारे मारे जा चुके हैं, यानी इस कत्ल का कोई भी विटनेस नहीं है जो उन्हें बता सके कि वो इंट्रूडर कौन था, कहाँ से आया था और क्यों आया था। कुछ भी नहीं।
फिर हमें पता चलता है कि Hinata Sakaguchi demon lord Luminous के लिए काम करती है, यानी इस वक्त जो किंगडम दिखाया गया है वो है होली एम्पायर ऑफ रूबेरियस, जो लेडी लुमिनस या डीमन लॉर्ड वैलेंटाइन का डोमेन है। फिर हमें एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ रिवील होता है कि लेडी लुमिनस और उसके लिए काम करने वाला रॉय वैलेंटाइन, जिसे भी वो चुने, उन्हें वो वैम्पायर बना देते हैं और अपने वैम्पायर ग्रुप में शामिल करते हैं। पहले तो जो लोग चुने जाते हैं उनके जीवन में मुश्किलें खड़ी करते हैं और ये तब तक जारी रहता है जब तक वो उनके पास मदद के लिए भीख मांगने नहीं आ जाते। और एक बार जब कोई उनके पास मदद मांगने आता है तब वो उसकी परिस्थितियों का, उसकी कमजोरियों का और उसकी मजबूरियों का फ़ायदा उठाकर उसे वैम्पायर में तब्दील कर देते हैं, जिसे ये लोग लुमिनिज्म कहते हैं। और ये बात जब होली नाइट हिनाटा को पता चली तब वो उनके महल में घुसकर रॉय और उसके ट्विन ब्रदर लुइस पर हमला कर देती है। और एक अच्छी खासी और लंबी लड़ाई के बाद हिनाटा रॉय और उसके जुड़वा भाई को मारने में कामयाब हो जाती है, मगर इस प्रोसेस में हिनाटा की स्ट्रेंथ भी खत्म हो जाती है। मगर फिर वहाँ उसी वक्त लेडी लुमिनस आ पहुँचती है और वहाँ पहुंचकर लुमिनस रॉय और उसके जुड़वा भाई को फिर से जिंदा कर देती है। ये देखकर पूरी तरह से घायल हो चुकी हिनाटा अपनी हिम्मत खो बैठती है, मगर वो कुछ कहे उससे पहले ही लुमिनस हिनाटा को भी पूरी तरह से हील कर देती है और उसकी हिम्मत को देखते हुए लुमिनस कहती है कि अगर वो सेवन लुमिनरीज के ट्रायल्स में पास हो जाती है तो सिर्फ तभी ही वो हिनाटा से सीरियसली फाइट करेगी। हालांकि सेवन लुमिनरीज के ट्रायल्स क्या हैं उसकी डिटेल्स यहाँ पर मौजूद नहीं है, बट अगर मैं यहाँ गेस करूँ तो सेवन लुमिनरीज हो सकता है किसी तरह की एग्जाम्स हो, जैसे कि चुनिन एग्जाम्स या हंटर एग्जाम्स। बस यहाँ फ़र्क ये है कि एक बार इस ट्रायल को पास करने के बाद उस कंटेस्टेंट की ताकत बढ़ जाती है और वो और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। एक वीक के बाद जब हिनाटा ट्रायल्स में पास हो जाती है तब वो फिर जाती है लुमिनस से फाइट करने के लिए, बट अफसोस वो जितना सोचती थी वो उतनी ताकतवर नहीं है और वो बहुत बुरी तरह से हार जाती है। जिसके बाद से हिनाटा लेडी लुमिनस को पावरफुल बीइंग और ऑलमाइटी गॉड की तरह पूजने लगती है और इसी के साथ हिनाटा की बैक स्टोरी भी खत्म हो जाती है। फिर प्रेजेंट डे में डीमन लॉर्ड लुमिनस वालपर्गिस सॉरी यानी ऑक्टाग्राम अटेंड करके वापस आती है और वो हिनाटा और लुइस को वहाँ जो कुछ भी हुआ है वो सब उन्हें बताती है और बदले में लुइस और हिनाटा पिछली रात उसकी गैर हाजिरी में यहाँ किंगडम में क्या क्या हुआ वो लेडी लुमिनस को बताते हैं। बट फिर हमें पता चलता है कि लुमिनस वेल्डोरा को एक थ्रेट मानती है, क्योंकि वेल्डोरा ने पास में भी लुमिनस से पंगे लिए हुए थे और यही वजह थी कि लुमिनस ने अपनी गैर हाजिरी में लुइस और हिनाटा को किंगडम की निगरानी का और सुरक्षा का जिम्मा सौंपा था। ऐसा लग रहा है जैसे वो इस बार भी ना ही सिर्फ स्टॉर्म ड्रैगन को बल्कि रिमुरू को भी ना ही सिर्फ उसके खुद के लिए बल्कि उसके पूरे किंगडम के लिए खतरा मानती है, क्योंकि लुमिनस को याद है कि रिमुरू ने ऑक्टोग्राम में होली चर्च के लिए क्या कहा था।
I only want to build a nation where I can enjoy my life comfortably. I need the cooperation of humans to achieve that goal, which is why I have decided to protect them. Anyone who interferes with that, whether they're human, a demon lord, or the Holy Church, is my enemy!
That includes you, Clayman. So get ready.
फिर एक अच्छी खासी और लॉन्ग लास्टिंग कन्वर्सेशन के बाद लुमिनस, लुइस और हिनाटा डिसाइड करते हैं कि जब तक वेल्डोरा शांत है तब तक हम किसी भी तरह का कोई भी कदम नहीं उठाएंगे और इसी में हमारी और हमारे किंगडम की बेहतरी है। और उन्हें लगता है कि इस बारे में लुमिनस को रिमुरु से बातचीत करनी चाहिए, हो सकता है उस बातचीत से कुछ पॉजिटिव निकल कर आ जाए। और उन्हें यह भी यकीन है कि उस बातचीत के दौरान रिमुरु उनके साथ डिप्लोमेटिक डील्स करने पर ज़्यादा ध्यान देगा, तो ऐसे में लुमिनस और उनके किंगडम के लिए विन विन सिचुएशन होगी। मगर ऐसा तब पॉसिबल है जब रिमुरु और लुमिनस आपस में ही इस बारे में बात करने के लिए बैठेंगे। कोई नहीं जानता कि जब ऐसा होगा तब ये कन्वर्सेशन किस तरफ अपना रुख मोड़ेगी। हालांकि ऑक्टोग्राम में कुछ ऐसी चीज़ें भी थी जो फनी थी, मगर मैं यहाँ अपने बोरिंग एक्सप्लेनेशन को ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता था, इसलिए मैंने नहीं बताया। एंड बिसाइड्स वो सारी बातें स्टोरी के लिहाज से अननेसेसरी भी थी। अब क्योंकि मैं यहाँ स्टोरी एक्सप्लेन करने के लिए आया हूँ तो मुझे नहीं लगता कि वो ज़्यादा मैटर करता है, इसलिए मैंने उन छोटी छोटी चीज़ों को स्किप कर दिया इस होप में कि आप लोग समझ जाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक कर देना यार, चलेगा। बट अगर आपके पास कोई सजेशन है नेक्स्ट वीडियो को लेकर तो कमेंट कर देना, मैं पढ़ लूँगा। तो दोस्तों मिलूंगा अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।
I play Ruby cause she hoeing. Mr. Brownie birds, I'm flowing. Giga drain, my money growing. Give me brain war total soaking. Squirtle squad, my boys in the ocean. Give me pussy and rubby with lotion. We evolved and it caused a commotion. Hit the plug with them hyper potions.
Some hyper potion. Yeah, yeah, yeah.